बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस कार्यक्रम में। दर्शकों, मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले के आदिवासी क्षेत्र से एक अजीबोगरीब घटना सामने आई है। हुआ यूं कि पिछले दिनों दुर्गा उत्सव, जो कि बहुत बड़े पैमाने पर इस क्षेत्र में मनाया जाता है, हालांकि आदिवासी क्षेत्रों में उस तरह से नहीं मनाया जाता, लेकिन इन दिनों हिंदू संगठन उन क्षेत्रों में भी अब इस प्रकार के कार्यक्रम कर रहे हैं। तो दुर्गा उत्सव की समिति ने वहां पर एक गांव में चंदा एकत्र किया और कुछ आदिवासी परिवारों से उन्होंने चंदा मांगा। उनकी शर्त ये थी कि चंदे में वो 200 रुपये से कम बिल्कुल नहीं लेंगे, जबकि उन 14 आदिवासी परिवारों का कहना ये था कि इस बार उनकी हालत ख़राब है और क्योंकि कोरोना की वजह से सारे धंधे बंद है और वो उनकी कोई कमाई नहीं हो रही है, उनके पास पैसों की कमी है, तो वो कुछ अपने मन से अपनी इच्छा अनुसार कुछ थोड़ा बहुत चंदा वो देना चाहते थे। लेकिन समिति वाले इस बात पर अड़े थे कि उन्हें 201 रुपये ही चंदा चाहिए और हर परिवार से उतना चंदा चाहिए।
पार्किंग बना दी है, पार्किंग बना दी।
और इस विवाद ने एक बड़ा रूप ले लिया और हुआ यूं कि उसके बाद सवर्णों ने एक सभा की, एक मीटिंग की और इन 14 परिवारों को जिन्होंने चंदा नहीं दिया था उन्हें बहिष्कृत कर दिया, समाज से अलग कर दिया और उनका हुक्का पानी एक तरह से बंद कर दिया। इस प्रकार की घटनाएं पहले, बहुत सालों पहले जब मनुस्मृति लागू थी तब हुआ करती थी, या फिर यूं कहें कि संविधान लागू होने के बाद भी कुछ एक क्षेत्रों में इस प्रकार की घटनाएं होती थी, जिस पर सजाएं भी मिलती रही हैं, जिस पर कार्रवाई भी होती रही है। लेकिन इस दौर में भी, आज के दौर में भी बालाघाट ज़िले की ये घटना सचमुच थोड़ा सा अचंभित तो करती है, थोड़ा सा धक्का तो देती है। इस घटना पर डालते हैं एक नज़र।
आए दिन नवरात्रा का दिन आया था, उसमें हमने नवरात्र चालू होने से पहले ही अपने इच्छा अनुसार चंदा देने की बात कही थी। तो हमको समाज से इच्छा अनुसार चंदा दे रहे थे, लेकिन उनका कहना था कि हम जितना मांगेंगे उतना ही तुमको देना पड़ेगा। हमने इस इच्छा अनुसार देने के लिए बोले थे और इच्छा ही अनुसार देंगे, तो हमारा इच्छा अनुसार चंदा नहीं लिया गया और हमको गांव से बहिष्कृत कर दिया गया है। गाय चरवाहा से, डॉक्टर इलाज से, और प्लस में डिपो लाट में जाते हैं हमारे पिताजी, वहाँ से भी उनको कहते हैं कि आज तक के उस डिपो में कोई भी दो इंसान अकेला काम नहीं कर सकता, लेकिन अब बोल रहे हैं कि तुम दो काम करोगे तो हम नहीं करेंगे। ऐसी अनेक प्रकार की हमको दिक्कत परेशानियाँ मिल रही हैं गाँव से।
ये तो नवरात्रा को बहुत दिन हो गए, दीपावली भी खत्म हो गई, इतने लेट क्यों शिकायत करने आए आप लोग?
हाँ जी, लेट शिकायत करने थोड़ी गांव में अभी हमारी विवाद को वहीं पे ख़त्म करने की बात चल रही थी, लेकिन वहाँ पे हमको न्याय नहीं मिल पाया, इसलिए हमने कार्रवाई आगे कर दी।
हाँ हाँ। आपके क्षेत्र में जो थाना पड़ता है वहाँ पे इसकी सूचना दिए थे किस टाइप की हरकत होगी करके?
हाँ जी, सूचना भी दिए थे, वहाँ के टीआई सर ने भी उनको समझाया, लेकिन वो लोग वहाँ पे भी नहीं समझ रहे हैं।
तो फिर अब आगे क्या रणनीति है आप लोगों की?
रणनीति यही है, हमको न्याय चाहिए भाई। हम भी गांव के हमको भी गांव में जीने का हक है, हमको गांव के सुविधाओं से वंचित कर रहे हैं हमारे गांव के जो
कितने परिवार है ऐसे?
हम 14 परिवार हैं जो चंदा नहीं दिए हैं। हम दे रहे थे, इच्छा अनुसार दे रहे थे, लेकिन वो लोग नहीं लिए।
तो आप लोगों ने कितना चंदा दिए और वो कितना मांग रहे थे?
वो लोग 201 रुपये मांग रहे थे और हम इच्छा अनुसार दे रहे थे। हम 151 रुपये लेके गए थे, लेकिन वो बोल दिए नहीं, हम 201 ही लेंगे। और इस कोविड-19 में चलने के दरमियान में पूरी देश में कोविड-19 फैली हुई है, इसी को देखते हुए हमने आर्थिक स्थिति खराब होने के कारण हमने अपनी इच्छा अनुसार चंदा देने की बात कही थी।
ये थाना लामटा के ग्राम मातेगांव से एक शिकायत कुछ लोग लेके आए हैं यहाँ पर, और उनका ये कहना है कि दुर्गा उत्सव के दौरान उनसे चंदा मांगा गया था गांव के कुछ लोगों द्वारा, उनके द्वारा नहीं दिया गया। इस कारण से उनके जो सामाजिक वहाँ पे लोगों द्वारा बहिष्कार किया गया है। तो इस संबंध में एजोपी परसवाड़ा को इसकी जांच दी गई है और जो भी इसमें बात आएगी सामने उसमें वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।
सर ये है इस संदेश से आए हम, क्योंकि हम सार्वजनिक के दुर्गा जी का चंदा 201 रुपये रखे थे। हम उससे कोई कोरोना महामारी के चलते हुए हम अपने इच्छा अनुसार 101 रुपये दे रहे थे, तो 101 रुपये ना लेने पर हमारा न्याय नहीं हुआ। इस वजह से हम यहाँ पे बालाघाट आ चुके आए।
क्या कर दिया?
क्या बोल रहे हैं वो लोग, क्या बोल रहे हैं?
हाँ, वो हाँ, गांव से हमारे को पूरा समाज से बंद कर, सार्वजनिक समाज से हमको बंद कर दिया गया। गाय से लेकर डॉक्टर से लेकर दुकान से हमारे को कोई सामग्री नहीं दे रहे हैं।
किन लोग, कौन लोग हैं जिन्होंने ऐसा, कौन कौन है वो?
वो सार्वजनिक के समय है, सार्वजनिक समाज। वो ओम प्रकाश बागरेस, संतोष बागरेस, नरबत दौने और एवं अन्य।
ये कौन लोग हैं गांव के?
ये सदर अध्यक्ष महोदय हैं।
समिति के
कौन सी समिति के?
हाँ, ये सार्वजनिक, हाँ गाँव।
किसी से शिकायत करे थे आप लोग?
हाँ जी, हाँ, शिकायत की थी वहाँ TI साहब थाना में दिए थे। TI साहब को, TI साहब ने उनको बुलाए थे, उनको समझाया भी गया, हमको भी समझाया गया, पर वो लोग हम समझ गए, पर वो लोग समझे नहीं है।
क्या चाहते हैं आप लोग?
हम बस न्याय चाहते हैं।
ये घटना अपने आप में बहुत ही शर्मनाक है और पिछले कुछ वर्षों में हम लगातार देख रहे हैं कि जो हिंदूवादी संगठन है, ख़ासतौर से वनवासी कल्याण आश्रम के माध्यम से, वो लगातार आदिवासी इलाकों में अपनी पकड़ मजबूत करते जा रहे हैं।
क्या नाम है आप?
चूँकि एक बड़ी संख्या आदिवासी समाज की है, एक ये भोला वाला समाज है, एक वास्तविक समाज है, इनको अगर वो अपनी तरफ मिला लेंगे, अपनी वैचारिकी में मिला लेंगे, तो उनकी एक बड़ी ताकत, एक बड़ी राजनीतिक ताकत हो पाएगी। इसलिए आप देखेंगे कि पिछले कई वर्षों में जो आदिवासी क्षेत्र के राज्य हैं वहाँ पे भाजपा की ही सरकारें ज़्यादातर रही हैं, होती आई हैं, और वो अभी भी भाजपा उन इलाकों में किसी न किसी रूप में मजबूत है। ये जो घटना हुई है बालाघाट की, इससे पहले अभी राम मंदिर का जो उद्घाटन हुआ तो झारखंड में सरना समाज के लोगों ने वहाँ से मिट्टी ले जाने का काम किया, इसको लेकर वहाँ काफ़ी विरोध हुआ।
अभी बंगाल में भी ऐसे आदिवासी समूह थे जिन्होंने जो वो मिट्टी ले जाने का काम किया, यहाँ भी इसको लेकर काफ़ी बवाल हुआ। हाल में आप देखेंगे तो गुजरात में कुछ ऐसे, गुजरात और राजस्थान के बॉर्डर पे जो कुछ आदिवासी समूह हैं जो जोहार शब्द का विरोध कर रहे हैं, जो कि एक ये सदियों से आदिवासी समाज में ये संबोधन की परंपरा रही है। जोहार ये उनकी अपने कल्चर है, उनकी अपनी अस्मिता से जुड़ा हुआ है। लेकिन आदिवासी ही जोहार शब्द का विरोध कर रहे हैं कि नहीं, हमें जय श्री राम कहना है, या हम जो है हिंदू हैं और हमें इससे काटा जा रहा है। उन्हीं घटनाओं की कड़ी में ये बालाघाट की घटना है, जहाँ की दुर्गा पूजा का चंदा न देने के चलते कुछ जो है गोंड आदिवासी समुदाय का बहिष्कार गोंड आदिवासी समुदाय के लोग ही कर रहे हैं।
मध्य प्रदेश के बालाघाट में जो मोते गांव की जो खबर आ रही है मीडिया में, जिसमें 14 आदिवासी परिवारों को दुर्गा उत्सव में चंदा नहीं देने पर जो सामाजिक बहिष्कार करने का काम किया गया है, तो मैं एक आदिवासी होने के नाते इस घटना का पुरजोर विरोध करता हूं और मध्य प्रदेश की जो सरकार है उसे मांग करता हूं कि ऐसे जो असामाजिक तत्व हैं जो किसी को अपनी बात मनवाने के लिए इस तरह से सामाजिक बहिष्कार करके एक प्रताड़ना करने का काम करते हैं, उनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। और आदिवासी समाज के उधर के जो भी विधायक हैं, सांसद हैं, उन लोगों को इस घटना के बारे में संज्ञान लेनी चाहिए और वहाँ पे जाकर के आदिवासियों के साथ में उनका साथ देना चाहिए, उनको न्याय देने के लिए। मैं हमारे बहुजन समाज पार्टी के मध्य प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष जी और हमारे बाकी उधर के नेतागण को मैं बोलूँगा, बहुजन समाज पार्टी के पदाधिकारियों को, कि वो घटना स्थल पर जाकर के मामले का संज्ञान लें और जिस तरह से आदिवासियों को दुर्गा चंदा नहीं देने पर इस तरह का सामाजिक बहिष्कार, उनके किराना दुकान में सामान उनको नहीं देना, बीमार होने पर डॉक्टर के पास इलाज करने से मना करना और जो अनेक प्रकार की जो उनके प्रतिबंध लगाने का काम मीडिया में आ रहा है, तो मैं उसमें चाहता हूं कि सरकार जो है उसमें दखल दे। और जहां तक <clears throat> ये इस तरह के सामाजिक बहिष्कार वगैरह जो करते हैं लोग और इस तरह से जो उनकी मनोबल बढ़ा हुआ है, इसके पीछे मेरा मानना है कि बीजेपी की जो सरकार है, जो आरएसएस की सरकार है, जो कट्टर हिंदूवादी विचारधारा वाले लोगों की सरकार है, वो इस तरह की घटनाओं को बढ़ावा देने का काम करती है। और उनकी सरकार होने से, RSS की विचारधारा की सरकार होने से ऐसे लोगों के मनोबल बढ़े हुए हैं और ये लोग मनमानी पे उतर आए हैं। इस तरह के लोगों के ऊपर कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए और आदिवासी समाज को न्याय दिलाने के लिए पहल होनी चाहिए। सरकार तो सख्त से सख्त इस मामले में कार्रवाई करे और आदिवासी समाज को न्याय देने का काम करे, यही मैं उम्मीद करता हूँ।
इस घटना ने एक सवाल खड़ा कर दिया है कि संविधान के इस दौर में, जिस वक्त देश का संविधान लागू है, देश में एक कानून लागू है, इस दौर में इस प्रकार की अगर घटनाएं हो रही हैं, अब भी हो रही हैं, तो सचमुच ये विचारणीय है कि आखिर हम किस युग में हम जी रहे हैं। दर्शकों, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही करें और इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करें।